नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। खबर राजधानी लखनऊ के कानपुर रोड स्थित कृष्णानगर क्षेत्र से है, जहां Valencia IVF test tube baby and kidney care centre में गुरुवार को बड़े ही धूमधाम के साथ केक काटकर WORLD IVF DAY मनाया गया। इस अवसर पर आईवीएफ के द्वारा संतान सुख को प्राप्त करने वाले दंपत्ति को सम्मानित भी किया गया। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता उमेश विश्वकर्मा की ये खास रिपोर्ट। आईवीएफ आज के ज़माने में एक ऐसी ट्रीटमेंट है जो बांझपन की समस्या दूर करने में बेहद मददगार साबित हो रहा है। आईवीएफ ट्रीटमेंट के फायदों के बारे में इससे जुड़ी गलतफहमियों को दूर करने के मकसद से हर साल 25 जुलाई को WORLD IVF DAY सेलिब्रेट किया जाता है। इस ट्रीटमेंट के लिए महिला का शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। आईवीएफ यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसे बोलचाल की भाषा में टेस्ट ट्यूब बेबी कह सकते हैं, जो निसंतान को दूर करने में निराश दंपतियों के लिए संजीवनी का काम कर रही है। यदि कोई महिला गर्भधारण करने में असमर्थ है तो वह आईवीएफ के विकल्प पर विचार कर सकती है। इसी क्रम में राजधानी लखनऊ के कानपुर रोड स्थित Valencia IVF test tube baby and kidney care centre में केक काटकर WORLD IVF DAY मनाया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ गायनोकोलॉजिस्ट एवं IVF specialist doctor Wardha Arora ने दीप प्रज्वलन कर किया। मौके पर डॉक्टर वर्धा अरोड़ा ने नन्हे नन्हे बच्चों के हाथों केक कटवाकर WORLD IVF DAY को सेलिब्रेट किया। इस अवसर पर डॉक्टर वर्धा अरोड़ा ने बताया कि WORLD IVF दिवस का इतिहास आईवीएफ के सफलतापूर्वक ट्रीटमेंट को दर्शाता है। दरअसल 25 जुलाई 1978 को दुनिया में पहली बार आईवीएफ ट्रीटमेंट के जरिए लुइस जॉय ब्राउन नामक बच्ची का जन्म हुआ था। लुइस की मां की फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक हो चुकी थी, जिस कारण वह नेचुरल तरीके से कंसीव नहीं कर पा रही थी, जिसके बाद उसने आईवीएफ का सहारा लेकर एक स्वस्थ बच्ची को जन्म दिया। तभी से लोगों में आईवीएफ ट्रीटमेंट को लेकर एक विश्वास जगा था और आज इस ट्रीटमेंट को पूरी दुनिया अपना रही है।
देखा जाए हमारे देश में निसंतानता एक अभिशाप के रूप में माना जाता माना जाता है। इसमें दंपति जीवन में दंपतियों को तमाम सामाजिक तानों का सामना करना पड़ता है, परिवार के लोगों के ताने सुनने पड़ते हैं। ख़ास तौर से महिलाएं मानसिक रूप से ज़्यादा परेशान होती हैं, किंतु अब यह गुजरे ज़माने की बात हो गई है। आईवीएफ यानी इन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, बोलचाल की भाषा में हम इसे टेस्ट ट्यूब बेबी भी कह सकते हैं, जिसके माध्यम से दंपत्ति संतान सुख को प्राप्त कर सकता है। जी हाँ, आज IVF डे है और इस अवसर पर हमारे साथ डॉक्टर वर्धा अरोड़ा जी हैं, इनसे हम जानेंगे। क्योंकि आप आईवीएफ आईवीएफ स्पेशलिस्ट हैं, गायनेकोलॉजिस्ट हैं और तमाम इनकी ख्यातियां हैं, इनसे हम बात करेंगे। मैम, इस अवसर पर क्या कहना चाहती हैं?
सर्वप्रथम तो मैं आप सबको शुभकामनाएं देना चाहूँगी क्योंकि आज विश्व आईवीएफ दिवस है और आज ही के दिन छियालीस साल पूर्व आईवीएफ सर्वप्रथम सबसे पहला आईवीएफ बेबी ने जन्म लिया था और उसके उपरांत विगत वर्षों में अनेक लाखों करोड़ों दंपतियों ने आईवीएफ विधि द्वारा संतान सुख की प्राप्ति की है। तो मैं हर उस दंपति को जो संतान सुख के लिए इच्छुक इच्छुक है उसको भी शुभकामनाएं देना चाहूँगी, हर पति पत्नी को शुभकामनाएं देना चाहूँगी कि आज हम इस विधि द्वारा हम लोग जो हैं इतने इतने घरों में खुशियाँ दे पा रहे हैं।
निश्चित रूप से अब आप लोग का ऐसा सहयोग है कि जिनके आंगन सूने थे उनके आंगन में आज किलकारियाँ गूंज रही हैं। किंतु देखा जाता है कि आईवीएफ पद्धति को अपनाने के लिए थोड़ा सा लोक लज्जा शर्म की भावना भी जो हमारे रूरल क्षेत्र हैं वहाँ पे देखी जाती है और इस, इस इसका लाभ लेने से लोग कतराते हैं, तो उनको अवेयर करने के लिए आप लोग द्वारा क्या किया जाता है?
देखिए, हाँ, कुछ वर्ष पूर्व तो आईवीएफ एक एक स्टिग्मा की तरह देखा जाता था और ये देखा जाता था कि हाँ, आईवीएफ विधि के लिए इतनी ज़्यादा समाज में स्वीकृति नहीं थी। लेकिन अब धीरे-धीरे जैसे-जैसे जागरूकता और आप लोगों के माध्यम से और मीडिया के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों में ये जो कुछ मिथ्या थी और कुछ मिसकंसेप्शंस थे वो टूट रहे हैं। उनको लगता था कि शायद आईवीएफ विधि द्वारा जन्म लेने वाले बच्चे जो हैं वो शायद किसी तौर पे एक आम बच्चों से कम होंगे, तो ये सब मिथ्याएं अब टूट चुकी हैं और आईवीएफ जो बच्चे हुए थे अब उनके भी बच्चे हो चुके हैं। तो अब जो है ये जो कुछ भ्रांतियां थी अब वो टूट चुकी हैं और हमारा हमेशा प्रयास रहता है कि इस विधि का लाभ जो है दूर तक हर हर दंपत्ति जो कि हो सकता है आर्थिक रूप से भी इतना मजबूत नहीं है वो भी इसका लाभ उठाए।
निश्चित रूप से आईवीएफ की सेवाएं जब से हमारे देश में मौजूद है, उपस्थित है आप जैसे लोगों के हॉस्पिटल्स में, तो जो महिलाओं को एक बांझपन की एक संज्ञा दी जाती थी वो काफ़ी हद तक दूर हो चुकी है। किंतु एक सवाल है, देखा जाता है कि कहीं-कहीं लोगों के मन में ये बात रहती है कि आईवीएफ से हम बच्चे पैदा करेंगे तो बहुत खर्चा आएगा और जो गरीब तबके के लोग हैं, मध्यम वर्गीय लोग हैं, उनके लिए कहीं न कहीं आर्थिक समस्या सामने आती है। तो इसमें क्या खर्चे आते हैं और किस तरह जो लोग आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं इसका लाभ कैसे ले सकते हैं, इस बारे में बताएं।
देखिए, निसंदेह आप बिल्कुल सच कह रहे हैं कि पहले जो है ये खर्चीला इलाज माना जाता था, विशेषकर 25-30 साल पहले खर्चीला एक इसको इलाज माना जाता था। जैसे कि लेकिन आपने डेवलपमेंट्स अगर देखें, विकास देखें, जिस तरीके से विकास बाकी वैज्ञानिक क्षेत्रों में हुए हैं, हर क्षेत्र में, उसी तरीके से आईवीएफ के क्षेत्र में भी बहुत विकास हुए हैं। जैसे आज से 25 वर्ष पूर्व अगर आप एक डेस्कटॉप खरीदने जाते थे तो आप ध्यान करिए कितना महंगा होता था और हर इंसान उसको अफोर्ड नहीं कर पाता था। लेकिन आज देखिए, आज हर के घर में लैपटॉप, कंप्यूटर है। उसी तरीके से अब आईवीएफ भी उतना खर्चीला नहीं रह गया है। हाँ, कितना खर्चा आता है ये तो हम बिल्कुल एक, एक उसको संख्या नहीं दे सकते हैं।
एक आइडिया, हाँ, एक आइडिया लगाया जा सकता है।
हाँ, क्योंकि वो देना गलत होगा, क्योंकि वो जो है डिपेंड करता है कपल टू कपल और कौन सा कारण है, मतलब कि पुरुष में दिक्कत है, पत्नी में दिक्कत है, उनकी उम्र क्या है, उनका अंडकोश कितना है। तो इसलिए एक उसको संख्या देना कि हाँ इतना ही खर्चा आता है, मुझे लगता है वो गलत होगा। लेकिन हाँ, ये अफोर्डेबल है और कई अब इंश्योरेंस कंपनी भी आके आके बढ़कर उसको इंश्योरेंस भी दे रही हैं और कई एनजीओज भी हैं जो कि लोगों की मदद कर रहे हैं। तो अब ये आप जो है, और ईएमआई ऑप्शन भी अब है, तो अगर यदि आप 15-20 वर्ष हो गए हैं और आप जो है संतान सुख की इच्छा रखते हैं, तो अब आईवीएफ का जो इलाज है वो कोई परोक्ष नहीं है, वो अफोर्डेबल है।
एक छोटा सा सवाल और था मैम, आपके माध्यम से लगभग कितने ऐसे निराश दंपतियों के आंगन में बच्चों की किलकारियां गूंजी होंगी?
ये ईश्वर की दया से मैं तो कहूँगी कि मैं तो ईश्वर का हमेशा आशीर्वाद देना चाहती हूँ कि ईश्वर ने मुझे ये ये आशीर्वाद दिया है कि हाँ, मैं किसी भी तरीके से किसी के काम आ सकूँ और इस विधि द्वारा इतना इतना सुख का अनुभव होता है जिसकी मैं आपको जिसकी मैं आपको मतलब एक्सप्रेस ही नहीं कर सकती हूँ कि कितनी खुशी मिलती है कि जब देखो कि 15 वर्ष 20 वर्ष के दंपत्ति हैं, उनको बच्चा नहीं हो रहा, और जब आप उनको बच्चा देते हैं तो अभी कुछ ही दिनों की बात है कि हमने एक बच्चा दिया था, उनका 20 वर्ष हो चुके थे उनके विवाह को, उनको बच्चा नहीं था। वो बच्चे को लेके उनको विश्वास ही नहीं हो रहा था कि आज उनकी गोद में एक बच्चा है। तो ऐसा लगता है कि देखिए पैसा और वो उस एक एंगल को अगर हम छोड़ दें तो एक बहुत ही ज़्यादा नोबल, बहुत ही नोबल कार्य है और हम लोग बहुत ही ज़्यादा ब्लेस्ड हैं कि हमें ईश्वर ने डॉक्टर के रूप में, गायनेकोलॉजिस्ट के रूप में, आईवीएफ स्पेशलिस्ट के रूप में और एक महिला के रूप में हमें ये हमें ये गुड लक है कि हम जो है ऐसा लोगों को, लोगों के घर में खुशियाँ दे पा रहे हैं।
शायद इसीलिए तो जब आप लोग किसी पेशेंट को या निराश व्यक्तियों के चेहरे पर मुस्कान लाती हैं तो कहा जाता है कि इस धरती पे डॉक्टर्स भगवान का रूप हैं।
चलिए देखिए, ये तो आपके बहुत मतलब आपका आपके, आपका एटीट्यूड है, एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड कि आप मान रहे हैं कि डॉक्टर भगवान है और हम हम आशा करेंगे कि हाँ, हमारे सुनने वाले, हमें देखने वाले भी डॉक्टरों पर विश्वास रखें, क्योंकि डॉक्टर कभी भी आपके लिए गलत नहीं करेगा। डॉक्टर सदैव सदा आपके गुड हेल्थ का वेल विशर है और उस पर फेथ रखिए। और जो भी आप इलाज ले रहे हैं, हम ये नहीं कह रहे कि आप आईवीएफ का इलाज ले रहे हैं, कोई भी आप इलाज ले रहे हैं तो गॉड पर, अरे डॉक्टर पर विश्वास रखिए। हाँ, उसको उसके भगवान की श्रेणी में चाहे रखें ना रखें आप, लेकिन हाँ विश्वास ज़रूर रखिए, तभी आपको आपका उचित इलाज मिल पाएगा, तभी डॉक्टर भी आपको उस अनुपात में आपको डिलीवर कर पाएगा।
अच्छा, WORLD IVF DAY पर जो है क्या खास हॉस्पिटल में हुआ है, किस तरह से सेलिब्रेट किया गया?
हाँ, थैंक यू सो मच कि आपने जो है इस विषय में लोगों के लोगों में इतनी जानकारी देखने का ये एक कार्यक्रिया है। तो इस दिन हम लोगों ने आज हमारे द्वारा जितने भी दंपतियों को संतान सुख प्राप्त हुआ है उनको बुलाकर उन्होंने उनको एक्नॉलेज किया है और उनके साथ ही कुछ खुशी के दो पल हमने गुजारे हैं। उनको भी बहुत अच्छा लगा है क्योंकि आज उनके अंदर भी एक विश्वास है, किसी के बच्चे पाँच साल के हैं, किसी के बच्चे एक साल के हैं, तो उनके अंदर भी विश्वास है कि हाँ उनके जो है सब सही है, वो स्वस्थ हैं और जो है सब कुछ अच्छा है। और वो भी डॉक्टर के साथ अपने एक्सपीरियंस उसको साझा करके अपने स्टाफ के साथ अपने एक्सपीरियंस उसको साझा कर रहे हैं। तो एक कुछ खुशियां बांटने का एक हमारे तरफ से एक प्रयास किया गया है आईवीएफ के लिए।
आप हैं डॉक्टर वर्धा अरोड़ा जी, और आप जिस तरह आईवीएफ के क्षेत्र में काम कर रही हैं, लोगों की सूनी गोद भरने का काम कर रही हैं, निसंतानता के शिकार दंपतियों के आंगन में बच्चों की किलकारियाँ गूंजने का काम कर रही हैं। निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि बच्चे भगवान का रूप होते हैं और इस भगवान के रूप को देखने के लिए जो माताएं या जो दंपति तरसते रहते हैं आईवीएफ के द्वारा जब उनकी गोद भरती है, बच्चा उनके गोद में आता है, बच्चा घर के आंगन में, घर के चौखट पर घूमता है, किलकारियाँ गूंजती हैं, तो निश्चित रूप से उसकी अनुभूति, जो सुख की अनुभूति होती है, उस दंपति के अलावा कोई नहीं समझ सकता है। निश्चित रूप से आज जिस तरह से आईवीएफ एक समय था लोग इससे परहेज करते थे, अब लोग बढ़ चढ़ कर सामने आ रहे हैं। निसंतानता के परेशान जो हैं, जिनके घर में बच्चे नहीं है, जिस दंपति के बच्चे नहीं हैं, वो इसका लाभ ले रहे हैं और इस लाभ को उन्हें इस सुख को प्राप्त कराने में डॉक्टर वर्धा अरोड़ा जी का बड़ा योगदान है। cnews से उमेश विश्वकर्मा।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.